नमस्कार मित्रों आप सभी का एक बार फिर हिंदी पौराने कथाए में स्वागत है। गरीबी दलिद्रता आपका पीछा नहीं छोड रही है और आपने पानी का सही रूप से इस्तमाल करना सीख लिया और जान लिया जो आपको इस वीडियो में जानने को मिलने जा रहा है। के आशिर्वात से आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा उनती करेंगे। दोस्तों आपका एक बात जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। इंसान के शरीर में भी 70% पानी होता है एवं बहुत से लोग दूर दूर सफर करते हैं और मंदिरों से शुद्ध पानी लेकर आते हैं ताकि उनके घर की नकाराक्मक जो भी शक्तिया हैं वह दूर चली जाए उसके छिड़काव से। लेकिन आपके घर में जो एक साधा पानी आता है उसका इस्तिमाल करना अगर आपने ठीक तरीके से सीखिया जिसके बारे में इस वीडियो में आपको पता चलने जा रहा है आपके कितना ही बड़ा दिग्ड़ा हुआ काम है या आपके घर में कितनी बड़ी नकाराक्मक शक पानी के द्वारा जो भी मंत्र का उच्चारण आप करेंगे उसकी एक क्रिया होती है क्रिया को आपको सही तरीके से करना होगा तभी आपको असर दिखना चालू होगा अगर आपने इस वीडियो की एक भी लाइन मिस आपने गंभीरता से इस वीडियो को नहीं लिया तब आपको नहीं पता चल पाएगा कैसे आप लोग पानी का इस्तिमाल करके अपना रुका हुआ काम बनवा सकते हैं. जो भी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं, उसके पहले ही हम आपको जानकारी एक और दें कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका एक रुपया का खर्चा नहीं होगा, लेकिन आप लाखो रुपय का फायदा पा सकते हैं. इस वीडियो को देखने के बाद हो सकता है, इस वीडियो के द्वारा हम आपके जीवन का 5-6 मिनट ले लेकिन यकीन मानिए इसी वीडियो को देखने के बाद आपको माता लक्षमी का आशिरवाद मिलेगा. धगवान भोले नाथ का हाथ आपके सर पर हो जाएगा. गरीबी दलिद्रता आपके जीवन से दूर चली जाएगी धन आने का मार्ग चालू हो जाएगा एवं भाग्य का साथ आपको मिलेगा सुख समरिधी आपके घर पे जरूर आएगी दोस्तों पानी एक ऐसी चीज है जिसके लिए इनसान कुछ भी कर सकता है दोस्तों अगर एक व्यक्ती को एक दिन भी पानी ना दिया जाए और उसके बदले में उससे कुछ भी मांगा जाए वो सब कुछ निचावर कर देगा एक ग्लास पानी के लिए आपको बता दें एक व्यक्ति खाने के विकल्प में पत्ता खाकर जी सकता है, फल खाकर जी सकता है, परन्तु पानी के विकल्प में या पानी के दूसरे आप्शन के रूप में वह कुछ भी नहीं चुन सकता है उसको पानी चाहिए ही चाहिए वरना वो जी नहीं पाएगा इसको भी एक अध्भुत ताकत माना गया है साइनस की लेंगवेज में दोस्तों अगर साइनस की लेंगवेज में हम आपको बताया साइनस की भाशा में आपको बताए पानी लोगों की बातों को समझता है यकीन मानिये आपको पानी के रूप में जो दूसरे कार्य होते हैं, उसको आप अपने जीवन में दिन में चार के काम में ले आएंगे. दोस्तों, पुराने समय में एक कहावत होती थी, कि उसके घर का पानी हम नहीं पिएंगे क्योंकि आपको बता दें जो बुरे लोग होते हैं, उनके घर का अगर आप पानी पीते हैं, तो आपके उपर नकारात्मक शक्तियां वास करने लगती हैं. इसलिए पुराने समय के लोग बार-बार कहते थे, कि हम उनके घर का पानी नहीं पिएंगे, वरना हमारे साथ भी बुरा होना चालू हो जाएगा. आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं, जो गुरे लोग जो होते हैं, जिनकी सोच गलत होती है, उनके घर का पानी नहीं पीते हैं दोस्तों आपको बता दें, अगर आपका कोई शत्रु है, जो आपके पीछे पड़ा हुआ है, उसकी सोच को आप बदल सकते हैं, सिर्फ पानी से अगर आपने पानी के तंत्र मंत्र की क्रिया को ठीक तरीके से समझ लिया, आप अपने शत्रु का विनाश कर सकते हैं आप एक बात जान लीजिए, शत्रु कोई किसी का ऐसे ही नहीं बन जाता है, शत्रु बनने के पीछे कई कारण होते हैं कोई व्यक्ति आपके बराक्त से जलने लग जाता है, कोई व्यक्ति आपके सुख को लूटना चाहता है, कोई व्यक्ति आपके धन को हडपना चाहता है, तभी वो आपका शत्रू बनता है शत्रू होने की वजह से आपका जीवन बहुत हद तक परिशानियों से भर जाता है आप अपने शत्रू के बारे में जब भी सोचते होंगे आपका दिमाग खराब हो जाता होगा लेकिन आज के बाद आपके शत्रू आपका कुछ भी नहीं विगाड़ पाएगा क्योंकि एक साधारन पानी का इस्तिमाल करके आप अपने शत्रू को उसके घुटने के दम पर ले आएंगे और उसी की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं दोस्तों स्वाधिष्ठान चक्र पर ध्यान करते हुए अगर आप पानी को पढ़ते हैं और पानी के सामने प्रक्रिया करते हैं यकीन मानिये आपका शत्रू आपके घुटने पर आजाएगा स्वाधिष्ठान चक्र बहुत आसान होता है, लेकिन इसके विकल्प में आपको कोई रास्ता और नहीं मिलेगा ये एक आसान से क्रिया है स्वाधिष्ठान चक्र का इस्तिमाल करके आप अपने शत्रु के जीवन को बर्बाद कर सकते हैं इसलिए बहुत ध्यानपूर्वक सुनिएगा जो भी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं दोस्तों आपका शत्रु हमेशा यही चाहेगा कि आप बर्बाद हो जाए आपके जीवन सुख समरिधी और भाग्य के साथ चला जाए और वो किसी ना किसी तरीके से आपको नुकसान पहुचाने के बारे में रातों दिन सोचता होगा लेकिन स्वाधिष्ठान चक्र का इस्तिमाल करते हुए आप अपने शत्रु को बर्बाद कर सकते हैं हमारे कहने का मतलब सीधा सीधा यह है स्वाधिष्ठान चक्र उन्हीं लोगों के लिए बना हुआ है, जो सच्चे लोग होते हैं जो लोग किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, लेकिन बदले में अगर कोई व्यक्ति उस सच्चे इनसान का नुकसान करना चाहता है तो स्वाधिष्ठान चक्र उस व्यक्ति का नुकसान कर देता है, जिसकी सोच गलत है, जिसकी सोच नकारात्मक है स्वाधिष्ठान चक्र का इस्तिमाल कैसे करना है? चलिए आपको बहुत ध्यान पूर्वक बताते हैं बहुत ध्यान से आप सुनिएगा जो हम आपको बताने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप अगर चाहते हैं कि शिव भगवान का आशिरवाद मिले तो कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर लिखिएगा हर हर महादेव दोस्तों विडियो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप इस तरीके के हर तंत्र मंत्र की विद्या के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर देखिए हर हर महादेव अब आप कम समय नश्ट ना करते हुए आपको सरल भाशा में बता दे स्वाधिष्ठान चक्र का अगर आपको प्रयोग करना है और आप चाहते हैं कि आपका शत्रू बर्बाद हो जाए तो आपको एक तामबे का ग्लास लेना होगा ध्यान रखिएगा स्टील और कांच का ग्लास मत लीजिएगा ये चेताबनी है वरना स्वाधिष्ठान चक्र का जो प्रकोप होगा वो आप पर भी आ सकता है अगर आपके पास तामबे का ग्लास नहीं है और आप मिट्टी के ग्लास का इंतजाम कर सकते हैं तो ये बहुत अच्छा विकल्प है अब आपको कुछ भी नहीं करना है आपको इस ग्लास को लेना है इसमें पानी पूरी तरह से भर लेना है इसमें अपनी परचाई को देखना है ध्यान रखिएगा जब स्वाधिष्ठान चक्र का आप लोग ध्यान लगा रहे हो आपके पैर में चप्पल ना हो, आप नंगे पाव जमीन पर खड़े हो मतलब धर्ती से आपका पाव चूना चाहिए स्वाधिष्ठान चक्र आपको आधे घंटे तक स्मरण करना होगा बोलना होगा यह प्रक्रिया सिर्फ आपको साथ दिन करनी है सुबह और शाम सुबह साथ बजे से पहले शाम को साथ बजे के बाद ये प्रक्रिया अगर आपने कर ली आधे घंटे तक आपको करना है। ये साथ दिन तक आप यकीन मानिये जो आपका शत्रू होगा, वो आपके नाम से भी डरने लग जाएगा। अगर वो आपके बारे में गलत करने के लिए प्रयास करेगा, उसकी बरबादी चालू हो जाएगी। आपको बता दे आपका शत्रू आपके बारे में सोच, सोच के घबराना चालू हो जाएगा। वो आपको जब भी देखेगा, अपना रास्ता बदल लेगा। स्वाधिष्ठान चक्र हिंदू पुराणों के हिसाब से शत्रूओं के लिए सबसे खतरनाक चक्र माना गया है। स्वाधिष्ठान चक्र का प्रयोग बहुत सावधानी पूर्वक आप लोग करिएगा, दोस्तों ध्यान रखिएगा तामबे के लोटे और मिट्टी का जोगी ग्लास होता है, उसी में आप लोग इसका ध्यान लगाएगा। स्वाधिष्ठान चक्र का प्रयोग करके आप अपने शत्रों को पूरी तरह से बरबाद कर सकते हैं। स्वाधिष्ठान चक्र का इसलिए इस्तिमाल करना चाह रहे होंगे, क्या आप एक भले इनसान का जीवन बरबाद कर दे तो ध्यान रखिएगा, वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई भी इनसान आपके पीछे पड़ा होगा, आपको बरबाद करना चाहता तो स्वधिष्ठान चक्र उसकी बरबादी कर देगा। अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं, गरीबी से दलिद्रता से आपका व्यापार नहीं चल रहा है, पैसे आने का रास्ता बंध हो गया है, तो इसके लिए जो मंतर का जाप करना होगा वो होता है, श्रीम बीज, श्रीम बीज मंतर का जाप करके आप जीवन में चुम्बक की तरह धन को आते हुए देखेंगे, आप अपने जीवन से दलिद्रता गरीबी को जाते हुए देखेंगे, भगवान भोलेनाथ और माता लक्षमी का आशिरवाद आते हुए देखेंगे, आपका जीवन सुख और समरध्धी से भर जाएगा, जैसा ह लेकिन इस मंत्र में सब कुछ उल्टा है, इसमें आपको साथ बजे के पहले ना साथ बजे के बाद मंतर का जाप करना है, श्रीम बीज मंत्र जो होता है, इसका जाप करने के लिए आपको एक क्रिया अलग तरीके के अपनानी होगी, मतलब जितनी बार आप पानी पीएंगे उतनी बार आपको श्रीम बीज का जाप करना होगा वो भी दो मिनट तक आपको करना होगा आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि हर बार हम कैसे इसका जाप कर सकते हैं इसलिए हम आपको हम इसका विकल्प बताने जा रहे हैं और श्रीम बीज का काम कैसे होता है वो भी बताने जा रहे हैं इसलिए विडियो बहुत ध्यान से देखिएगा और कतई भी स्किप या मिसना कीजिएगा आपको बता दे श्रीम बीज मंत्र जो होता है वह ऐसा मंत्र होता है जो सीधे सीधे बाबा भोलेनात के लिए आप लोग जबते हैं और बाबा भोलेनात का आशिरवाद मिलता है माता लक्षमी का भी इसमें आशिरवाद आपको मिलता है इसलिए धन आने के रास्ते खुल जाते हैं श्रीम बीज मंतर अगर आप पानी पीते वक्त हर बार नहीं बोल सकते हैं तो आपको इसके लिए एक अलग विकल्प हम बताने जा रही हैं जिसके लिए आपको लाल गुलाब चाहिए होगा इस लाल गुलाब को आप किसी भी किसी भी एक गिलास के वोटर में डाल दीजिए मतलब एक गिलास के पानी में डाल दीजिए और अपने हाथ में पकड़ के बिना चपल ओके आपको आधे घंटे तक का जाप करना होगा अब आपको करना ये हैं किसी एक बड़ी बोटल में या किसी एक जग में पानी भर लीजिए और उसी में ये जो आपने श्रीम बीज वाला पानी तयार किया है इसको पलट लीजिए इसको पलट लीजिए और पूरे दिन इस पानी का इस्तिमाल कीजिए इसी पानी को आप लोग पीते रहिए दोस्तों आपको बता दें जब आपने पानी के साथ श्रीम बीज का जाप किया था उस पानी के अंदर अभिमंत्रित मंत्र हो गया था मतलब वह पानी जो है अभिमंत्रित हो गया था अब इस अभिमंत्रित पानी को जब आपने जग बोटल में पल्टा तो यह अभिमंत्रित पानी उस पानी को अपने अंतरगत मिला लेता है और अभिमंत्रित कर देता है अब आपको जैसा हमने वीडियो की शुरुवात में ही बता दिया था हमारे शरीर में 70% पानी होता है और जब इस पानी का धारन करते हैं आपके शरीर में यह जाता है तो यहाँ आपका पानी जो शरीर में जा रहा है यह आपके शरीर को अभिमंत्रित कर देता है और इससे आपको एक अलग सी उर्जा देखने को मिलेगी बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने आपके शरीर में आपको एक अलग सी उर्जा देखने को मिलेगी बाबा भोलेनात का जहां आपको एक तरफ आशिरवाद मिलेगा वहीं पे माता लक्षमी आपके लिए धन के दर हिंदु पुराण के हिसाब से ये जानकारी एकदम स्पष्ट जानकारी है साफ जानकारी है और ऐसी जानकारी है जो आपके जीवन को बदल के रख सकती है आप इसका उप्योग भी कर सकते हैं और जैसा हमने आपको पहले बता दिया था एक रुप्या का आपका खर्चा नहीं है सिर्फ इस मंत्र का जाब करके आप अपने जीवन को बदल सकते हैं आपका परिवार सुखमय हो सकता है आर्थिक समस्याओं से कर्ज से परिशान हैं तो हर बुधवार को रिनहर्ता गनेश स्तोत्र का पाठ करना चाहिए ऐसा करने से भगवान गनेश का आशिरवाद मिलता है और जीवन में उन्नती के मार्ग प्रशस्थ होते हैं इस पाठ के करने से जीवन में धीरे-धीरे सुखसमरिद्धी आती है और विघन भी दूर होते हैं ध्यान रखें की रिनहर्ता गनेश स्तोत्र का पाठ करने के बाद भगवान गनेश की आरती जरूर करें दोस्तों हमारे चैनल जोतिश ग्रंत गंगा हिंदू पुराणों के हिसाब से काम करता है और हमारे चैनल का एक मकसद है जनहित और जनकल्यान इसलिए आप से एक निवेदन था हिंदू भाईयों तक इस चैनल को पहुँचाईए ताकि वो भी अपने जीवन में आगे जा सके उनका भी सुख हो सके और उनके सुख से आपको भी पुन्य मिले और हमको भी पुन्य मिले और हम दोनों पुने के भागीदार हो जाए दोस्तों विडियो लाइक करना मत भूलिएगा कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर लिखेगा हर हर महादेव हर हर महादेव